हिलो फ्रेंज स्वागत आपका अपना एक्जानल 113 में आज जो मैं सेंटर एक्जाम कलाश 10 का मैस का औरिजनल परसने पत्रे का वर्यल आपडिटिव क्वेस्टन बताने वाले हैं जो हंडेड परसेंट 25 नॉवंबर को आपके एक्जाम में यह क्वेस्टन पूछा जाएगा अगर आप मेरे एक्जानल में नए हो तो मेरे एक्जानल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन का घंटी और पर प्रेस्क्राइब वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें पहला नमर क्या आपका प्यक्यू पूर्णांक है क्यों डर्जनर के रूप में 0.4 एक का रेक्र रेक्रिंग रेक्रिंग को हटाने के बाद जितना संख्या रहेगा उसके नीचे 9 हो जाएगा अगर पांच रह जाता फिर इसके ओपर भी डेक्रिंग रहता इस तरह से तो यहां एक बार और नो हो जाता है नो सब्सक्राइब क्या आपका निम्दले लिखित में कौन ऑपर 6x-21-21 का सुन्यक है इसका इसका जो जाएगा इसका क्या एंसर जाएगा इसका क्या हो जाएगा यह खांटेफ्य होजागाई 7 बटे 2 हो जाएगा एकर दूटिया 6 एक चलिए अगला नम्र कोष्टन थी किया अपका अगला नम्र कोष्टन आपका प्ट अगले सांगी है तो इसका क्या हो जाएगा फीन फिसका अगे पुछता यहां पर तो हो जाता है तो इसका है नमर हो जाएगा यह नमर जो आपका स高 However होगा इसका जो जाएगा इसका क्या हो जड़ेंगे इसके ततुर दोड़ेंगे हम करने। किस तरह हम M3 को आर्र को और क्या है का M2 और in e2 का तो ढोड़ेंगे यानि क्या होजाइगा एक बढ़ एक छेका क्या याँ चाहिए चलिए में यहाँ चलिए अगला नम्र के ऐता है यदी एटारे का लॉसो थी से त्था ए और अठारे का जो दू है तो यह ब्राँबर क्या हो जाएका 2 संख्या का फ्रक्रदेंगे तो मौसूधसे का मुच्ञा क्या है 10 जाता है तो आपका 36 गुने चाहरे चाहरे से निकल जाएगा तो आपका दो ऑपरी में संख्यां तो पलस रूटीन तथा दो मैंस रूटीन का गुनन फल है एक तो यह कौन सा हो जाएगा आठका जो हो जाएगा आपका ए नमर हो जाएगा एक पड़ी में संक्षियां होगा इसको जब सॉल्फ करेंगे तो पता लग जाएगा चलिए अगले नमर क्वेशन किया आपका नौ नमर दुईघाद बहुपद एक्स स्क्वाइर पलस एक्स मैनस बीस के सुन्यक है जब इसको हम सॉल्फ करेंगे तो इसका सुन्यक क्या निकल के आजाएगा आपका यानि नौ नमर का सुन्यक क्या निकल के आजाएगा यानि मैनस पांच और चार निकल के आजाएगा इसको जब तो अलफा बीटा का मान होगा अलफा बीटा बिटा बरावर हो जाता आपका फर्मुला क्या मैनस बाइए तो मैनस बीबाइए वह फर्मुला हम यूज करेंगे यूज करने के बाद डिरेक्टली इसका जो एंसर हो जाएगा आपका दसका भी निमर हो जाएगा मैनस बी मैनस बी या नहीं मैनस पांस हो जाएगा और यह जो है दो तो इसलिए मैंस फंस बादन का हो जाएगा इस तरह कोस्न तो आसान है अका ऐंटा क्या हो यहां पर यहां पहले छारno फ स्भूल यहां पहले सोपीं हुभल को होजाएगा है नित्वा और Сीचा मैंस न से विण है उन्हेगा अपर अगले नम्र क्या है अगले नम्र कुस्टन या अगले नम्र कुस्टन आपका यदी समिकरन के एक स्क्वाइर पलस इसक पलस नाइन के एकोल टू जीरो के मूलो का योग और गुनन फल समान हो तो के का मान है तो इसका एंसर क्या हो जाएगा इसका जो एंसर हो जाएगा आपका बी नमर हो जाएगा इसका एंसर क्या हो जाएगा बी नमर मैनस दो पटे तीन हो जाएगा अगले नमर क्या है आपका अगले नमर क्या है आपका यदि एक्स बरावर दोनों सहमे करनो एक्स स बतातना चाहता हूं कि आपका 25 नॉवंबर को एकजाम होने वाला होने वाला है संटर्ड आपको यह पूछा जाएगा फूब हो यह चौछ नुब्र कुछा जाएगा इसका इसका इंसर बता जेता हूं इसका हो जाएगा आपका सीनवर एनसर हो जाएगा यानि सीनमर आपका क्या है जीलो है चिसका ऌदे सि zł जीलो हो जाएगा अगले समय क्या आपका अगला क्या कैने है आपका संट on 2 स權 explains ब्रौब क्या हो जाएगा को इस उस स्कसर आप लोगों को पता ही होना चाहिए कौसड स्ट उस प्रौफ को हम क्या किसका फर्मॉला होता है एको स्कौरण किसका हो जाएगा नमर कर्षिटा का से जो जाएगा किसका हो जाएगा अगले नमर क्या है आपका यदिस सुमान हो तो परतिंग मूल का नाम है मान है पर्तिक मूल का मान क्या हो जायगा इसका जो है डायक्लियांसर आप लोग जानती होंगे तो सत्रेख क्या हो जागा यह फिरमूला होता है कि नहीं और नमर कर दिए अगले कि आठाना 2, प्रम से हैं तो इसका लिए प्रीक हो जाएगा इसका मैनस 4 और 12 हो जाएगा जैब इसको हम रखके देखेंगे तो आपका निकल जा+. आगल्या नम्मर क्षें क्या है ढोउचन की आबका 20 नममर निम्दे लेक्षित में कौन रहीचिक बहुपद है रहीचिक बहुपद पुचा गया है और ये इसमे है तो ये भी नहीं होगा इसलिए इसका एंसर ए नमर हो जाएगा फ्रेंड आप लोग मेरे येट्व चनल में नहीं हो तो मेरे येट्व चनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकर ने हंती और पर प्रेस करें और विडियो को like, share, comment जरूर करें मैं जितना भी कोशन बता रहा हूँ आपके exam के लिए काफी important है center exam से ज़्यादा बिहारबोट जो metric में बिहारबोट का 24 में जो exam होने वाला है annual exam उसके लिए काफी important है तो मैं आगला नमर कोशन बताता हूँ आपको तब दक मेरा आईटिप चनल को आप लोग लाइक, share, subscribe कर दिजिए एक तरीघाद भौपद के सुन्यकों की अधिक्तम संख्या है एक तरीघाद भौपद की सुन्यकों की अधिक्तम संख्या क्या हो सकता है इसका answer आप लोग को पता ही होगा कि कि मैं पहले यी बोल दिया कि इसका जो हो जागा, एन्स ög तरीघाद भौनेगा तो 3 answer हो जागा दू एक बोलेगा तो 2 हो जाता और र्याख्यक बोलता तो 1 हो जाता लगर इसका answer क्या हो जाएगा अंगले answer क्या है मेनस M स्कॉर्य मेनस M ± 3 के सुनने का योग है यानि इसका जो है तो इसका एंसर क्या हो जाएगा आपका 22 का क्या हो जाएगा 22 का B यानि 2 हो जाएगा तो इसका formula क्या होता आपका इसका formula क्या होता है इसका क्या पुछा गया 22 का यानि बहुपद M3 मैनस 3M2 मैनस MN कि सुन्यों को का योग पुछाई गिया है तो इसका एंसर हो जाएगा आपका इसका एंसर क्या हो जाएगा नहीं इसका एंसर हो जाएगा आपका इसका एंसर हो जाएगा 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 इसक विवेचेक है यानि इसका तो आप लोग को पता ही होगा यह जो है विजगर मैंस 4AC के बरावर होता है एक नमर इसका इंसर हो जागा तेस्का यह सलिए अगला नमर कुशन क्या आपका यदि एक्स मेंस य बरावर दो तथा एक्स प्लस रावर दस है तो तो इसका हम सॉल्ब क जाएगा क्यों हमको यह और यह कड़ी जाएगा यह क्या हो जाएगा आपका यह हो जाएगा यह हो जाएगा यह का मान रख देंगे हम रखने के बाद इसका निकल जाएगा यह 24 का जो जाएगा आपका जूभे सिनुन हो जाएगा ज्समानी स्रेणी में है तो ईसका इंशल हो दी निंब्र हो जाएगा 16 हो जाएगा इसका आपका डी निंबर अगले नम्र क्या आपका शमानदर सरेनी ए बटे पी ए बटे पी स्कूर इट बटे मैनस पी और मेंस टूब बटे पी यानी पी स्कूर सबाइब निकालने की लाहाँ करेंगे ये टू मिनस एक है टु मैनस याँ एक है वर वन ऐर पी और एउन क्या है वन बाइब यथा पी आपका इस्ताइब आपका बीडिया पी कर दीचे ड्रेक्ट तो यहाँ वन मैनस पी होझाए का पर यह और यह जाताएगा और यह थे रही हो जाएगा यह और यह कर जाएगा साओ है झाल के फिद इसनार को 3 होगा स्वापता है इसको में य्योज करेंगे तो इसका एंसर होजाएगा सीनर में दिशतर फर्मुला ऐसा क्या होता है यह प्लस एन मेनस वन एंटू डी आपको दी पता है इट बैसे तीस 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 रख देंगे और एका मान दस है तो दस रख देंगे बस सॉल्ब करेंगे आपका निकल जाएगा इसका कुस्टन है समादा सरेड़नी 5,8,1,2,2 का कौन सा पत 383 है चलिए इसको भी सब सॉल्ब करेंगे है तो इसका answer क्या निकल का आजाएगा आपका दीनमर निकल का आजाएगा 127 हो जाएगा अगले नमर कुछन क्या है अगले नमर कुछन है निम्दे लेखित में कौन तो रूट तीन बटे दो के बराबर है निम्दे लेखित में से कौन रूट तीन बटे दो के बराबर है तो इसका answer क्या हो जाएगा आपका कौस साथ का जो मान होता है कौस साथ का मान रूट तीन बटे दो के बराबर होता है सूरे अगले अमर कुस्टन किए यह यदि लड़ें को स्कॉरों मैंस ल किस phase इसको हम चेंज करेंगे किसमें कॉट कॉट नबय मैनेस चारी करेंगे तो आपका यानी सेग 24 मैनस यह तो इसका जब है क्वे ऊड़ीं tiya होता है तो इसको भी चैज्ज करेंगे स्क्वायर स्क्वाइर स्क्वायर कि मिल एसका चाहएगा यह यह कटके चिलो हो जाएगा दिप और जो जाएगा तरह आग्या आप प्र इसयों होगा तो अब भी इस तरह सा आप बना भी सकते है तो इसका भी एंसर डानेटली आप लोग जीरओ देधी, ठीक है एकले नम्र कुछन क्या है, थीजिक्षक ये सेम slash 9 निकालेंगे! निकालने का बात इसका मान जो है zero हो जाएगा एकला नम्र कुस्ण क्या है आपका यह Еще थीटा का मान क्या होगा तो cær nyt ila मोंड क्या होगा 44 का मान जो decorative zica ay बर्राबर हो दीटल guardians यहाए 3 अआनि 45 का मान पर Chapter हो एक आद देखा एकब BE डिग्री में इसका मांद दोनों तो बराबर हो जाएगा के चलिए अगला बर कुसन क्या है बराबर क्या हो तेन थीथाेंटू थेटा इन्टूफ सेक थिठी और उरा ₤ वन वाई साइन थीथा और सिक थीठी अब का सकते हैं वन भाय क要 ऑगाँ चाहि Martinez तो वन में कोंच अगले नम्मर को सरह मां इसका माहनाया जो निकालेगे वाद इसका डेलेक्लिक कर सकते क्या है इस तरह का को सबस्क्राइब करेंगे साथी समझ कर नीचे में अगले को आप इसको और एक पतर्ड यह अगला क मने को धाए leo दो सिक्कों को उच्छाल में संभब परिनामों की संख्या है तो इस question का answer हो जाएगा आपका A number दो बार आने की संभब ना है दो दो आने की चलिए अगले number question क्या है आपका एक पासे को फेकने पर अंक 6 नहीं आने की प्रायक्ता है इसका answer आप लोगको पता ही होगा इसका answer क्या हो जाएगा आपका B number हो जाएगा 1 x 2 चाहएक परक्ता परइदे पराएक्ता बराबर 0.07 तो तो यह चाह जाएगा जिरो-पोई-जीरो-जीरो करेंगे और इसके बाद हम घृताएंगे जीरो-प्वांट-जीरो-साथ को क्या हो जाएगा जो जेए आपका-ए- नमर का जो ऑप्सन है जिरो पोईंट जिरो नाइन थिरी इसका एंसर हो जाएगा अगले नमर कुसन क्या आपका एक ठीले में चार सफेद छे लाल और साथ काली वाली तीन नीली गेंद है तो एक गेंद एजरी छेता निकाली जाती है तो इसके सफेद होने की प्राइक तक क् यानि 20 है तो एक बड़े 20 हो जाएगा अगले नमर कुसन क्या है यदि साइंट ही ड़ावरावट एब बड़े बी हो तो कोश्च ड़ावरावर क्या हो जाएगा रफाइसाब इस कुसन को आप लोग सॉल्व कीजिए एक ट्रेंगल बनाईए इस तरह से पहले एक ट्रेंग इस इसको बड़े 20 हो जाएगा मेरे इसाब से आप भी निकालिए और हंड्रे परसंट यह सही है अगला परसंट अगला नमर कुसन क्या है एक संकुन त्रीव है जिसमें कोन सी 90 डिग्री है तो कोस्ट ए पलस बी का मान होगा इसका एंसर क्या हो जाएगा इसका एंसर निकल अगला नमर कुसन क्या है आपका कउस्ट बूस कोश्ट चीटा हो जाएगा इसको चेंज करतें हम करतें में वन्सित साइन टिटा कर देंगा है को सब्सक्राइब तो अगले नमर कुसन क्यां आपका 16-33-30-30-30-30-30-31-30-35-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30-30 घृ के का बएक मिनार से 100 यह स्थित बिंदू पर मिनार का उण्यन को 90 डिग्री कर थो ङी उचैँ है को यहेजी इसका जो जाएगा जोजिए हो जाएगा सिंस्ट हो जाए का शली कर यह थी और बरावर वीटा बर वर सानर पर विटा का मान है कि इसन का इसका केंगा इसका फैक्ट करण्यागा नार ख़ते का है एंसर का स्थ जाएगा श्रीट कुल जै थी नंजार हो जाएगा श्कbor यह जाएगा इसका मान निकल के कितना आ जाएगा इसका हो जाएगा आपका बी नमर एक निकल के आ जाएगा यह जाएगा अगला और लाश्ट नमर कुस्टन आपका ब्याली सेंटेमिटर वायस वाले विरित की परीज़ी क्या होगी बाइस सेंटेमिटर यह जाएगा तो टू पाई आर होता है तो टू एंटू बाइस बटे साथ पाई का मांदक देंगे और रेडियस है यानि इसका आ सारे को गुणा करेंगे तो गुणा करने के बाद मेरा क्या इंससा निकल के आजाएगा इसका जो पचास का सी नमर एक सो बाईस सेंटेमिटर निकल के आजाएगा तो फ्रेंड मैं एक से पतास तक का देकशन मताया हूं जो हंडेट परसंट आपकी एकजाम में 25 नॉवंब अगर आप मेरे चनल में नए हो तो मेरे चनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक सेर केमें जरूर करें जब तक के लिए बाइबाइब फिर मिलते हैं आगले वीडियो में वाचिंग फोर थेंक्यू